गिंती की पुस्तक अध्याय साथ वेदी के अभिशेक के उच्छव की भेटे फिर जब मुसा ने निवास को खड़ा किया और सारे सामान समेत उसका अभिशेक करके उसको पवित्र किया और सारे सामान समेत वेदी का भी अभिशेक करके उसे पवित्र किया तब इस्रायल के प्रधान जो अपने अपने पितरों के घरानों के मुख्य पुरुष और गोतरो अर्थात दो दो प्रधान की ओर से एक एक गाड़ी और एक एक प्रधान की ओर से एक एक बैल इन्हें वे निवास के सामने यहवा के समीप ले गए तब यहवा ने मूसा से कहा उन वस्तों को तू उनसे ले ले कि मिलापॉले तंबु के बरतने में काम आए तू उन्हें लेवियों के एक एक कुल की विशेश सेवकाई के अनुसार उनको बाट दे जो मूसा ने वे सब गाडिया और बैल लेकर लेवियों को दे दिये और गिरशुनियों को उनकी सेवकाई के अनुसार उसने दो गाडिया और चार बैल दिये और मरारियों को उनकी सेवकाई के अनुसार उसने चार गाड़िया और आठ बैल दिये। ये सब हारुन याजक के पुत्र इतमार के अधिकार में किये गए। और कहातियों को उसने कुछ न दिया। क्योंकि उनके लिए पवित्र वस्तूओं की यह सेवकाई थी कि वह अपने कंधों पर उठा लिया करे। फिर जब वेदी का अभिशेक हुआ तब प्रधान उसके संसकार की भेट वेदी के आगे समीप ले जाने लगे। तब यहवा ने मूसा से कहा वेदी के संसकार के लिए प्रधान लोग अपने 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 निय दिन पर चढ़ाए। सो जो पुरुष पहले दिन अपनी भेट ले गया वह यहुदा गोत्रवाले अम्मिनादाप का पुत्र महशोन था। उसकी भेट यह थी। अर्थात पवित्रस्थान वाले शेकेल के हिसाब से 130 शेकेल चांदी का एक परात और 70 शेकेल चांदी का एक कटोरा ये दोनों अन धूप से भरा हुआ दस शेकेल सोने का एक धूपदान, होमबली के लिए एक बचड़ा, एक मेंधा और एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा, पापबली के लिए एक बकरा, दोनों और मेलबली के लिए दो बैल और पांच मेंधे और पांच बकरे और एक एक वर्ष के पां भेडी के बकरे, अब मिनादाप के पुत्र महशोन की यही भेट थी, दूसरे दिन इससाकार का प्रधान सुवार का पुत्र नतनेल भेट ले आया, वह यह थी, अर्थात, पवित्रस्थान वाले शेकेल के हिसाब से 130 शेकेल चांदी का एक परात, और 70 शेकेल चांदी का एक क ये दोनों अन्न बली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे। फिर धूप से भरा हुआ दस चक्यल सोने का एक धूपदान, होम बली के लिए एक बच्डा, एक मेंधा और एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा, पाप बली के लिए एक बकरा और मेल बली के लिए दो बैल और पाँच मेंधे और पाँच बकरे और एक एक वर्ष के पाँच भेडी के बच्चे। सुवार के पुत्र नतिनेल की यही भेट थी। और तीसरे दिन जुबलुनियों का प्रधान हेलोन का पुत्र एलियाब यह भेट ले आया। अर्थात, पवित्रस्थान वाले शेकल के हिसाब से एक सव तीस शेकल चांदी का एक परात और सत्तर शेकल चांदी का एक कटोरा यह दोनों अन्न बली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे। फिर धूप से भरा हुआ दस शेकल सोने का एक धूपदान, हुम बली के लिए एक बचड़ा, एक मेंधा और एक वर्ष का एक भीड़ी का बच्चा, पाप बली के लिए एक बकरा और मेल बली के लिए दो बैल और पाँच मेंधे और पाँच बकरे और एक एक वर्ष के पा अर्थात, पवित्रस्थान वाले शेकेल के हिसाब से 130 शेकेल चांदी का एक परात और 70 शेकेल चांदी का एक कटोरा, ये दोनों अन्नबली के लिए तेल से सने हुए, मैदे से भरे हुए थे. फिर धूप से भरा हुआ दस शेकेल सोने का एक धूपतान, हुमबली के लिए एक बचड़ा और एक मेंधा, और एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा, पापबली के लिए एक बकरा, और मेलबली के लिए दो बैल और पांच मेंधे और पांच बकरे, और एक एक वर्ष के पां अर्थात पवित्रस्थान वाले शेक्यल के हिसाप से 130 शेक्यल चांदी का एक परात और 70 शेक्यल चांदी का एक कटोरा ये दोनों अन्नबली के लिए तेल से सने हुए मैदे से भरे हुए थे फिर धूप से भरा हुआ दस शेक्यल सोने का एक धूपदान हुमबली के लिए एक बच्टा और एक मेंधा और एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा पापबली के लिए एक बक्रा और मेलबली के लिए दो बैल और पाँच मेंधे और पाँच बक्रे और एक एक वर्ष के प्रधान दुएल का पुत्र सल्या साथ यह भेट ले आया अर्थात पवित्रस्थान वाले शेकल के हिसाब से 130 शेकल चांदी का एक परात और 70 शेकल चांदी का एक कटोरा ये दोनों अन्न बली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे फिर धूप से भरा हुआ दस शेकल सोने का एक धूपदान हुम बली के लिए एक बचड़ा और एक मेंधा और एक वर्ष का एक भेड़ी का बच्चा पाप बली के लिए एक बकरा और मेल बली के लिए दो बैल और पांच मेंधे और पांच बकरे और एक एक वर्ष के पांच बेडी के बच्चे, दुएल के पुत्र इल्ला साप की यही भेट थी, और सात्वी दिन एप्रेमियों का प्रधान अम्मी हूद का पुत्र शाली शामा यह भेट ले आया, अर्थात, पवित्रस्थान वाले शेकल के हिसाब से 130 शेकल चांदी का एक परात और 70 शेकल चांदी क एक कटोरा, ये दोनों अन्न बली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे, फिर धूप से भरा हुआ दस शेकल सुने का एक धूपदान, हुम बली के लिए एक बचडा, एक मेंधा, और एक वर्ष का एक मेंधी का बच्चा, पाप बली के लिए बकरा, और हुम वर्ष के पांच भेडी के बच्चे, अमिहुत के पुत्र एली शामा की यही भेट थी, आठवे दिन मनश्ययो का प्रधान पदासुर का पुत्र गमलीयल यह भेट ले आया, अर्थात पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से 130 शेकल चांदी का एक परात और 70 शेकल चांदी का एक कटोरा, ये दोनो अन्न बली के लिए तेल से सने हुए और मईदे से भरे हुए थे, फिर धूप से भ़ा हुआ दस शेकल सुने का एक धूपतान, हुम बली के लिए एक बचडा और एक मेंधा, एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा, और पाप बली के लिए एक बकरा, पदा सुर के पुत्र गमली एल की यही भेट थी। पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से 130 शेकल चान्दी का एक परात और 70 शेकल चान्दी का एक कटोरा ये दोनों अन्नबली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे। फिर धूप से भरा हुआ दस शेकल सोने का एक धूपतान्दी के लिए एक बचड़ा और एक मेंधा और एक वर्ष का एक भेड़ी का बच्चा. पापबली के लिए एक बकरा, और मेलबली के लिए दो बैल, और पाच मेंडे, और पाच बकरे, और एक-एक वर्ष के पाच बेडी के बच्चे, गिदनी के पुत्र अभिदान की यही भेट थी, और दस्वे दिन दानियों का प्रधान, अम्मी शद्दे का पुत्र अर्थात, पवित्रस्थान के शेकिल के हिसाब से 130 शेकिल चान्दी का एक परात और 70 शेकिल चान्दी का एक कटोरा, ये दोनों अन्नबली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे. फिर धूप से भरा हुआ दस शेकिल सुने का एक धूपतान, हुमबली के लिए एक बच्टा और एक मेंधा और एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा, पापबली के लिए एक बक्रा और मेलबली के लिए दो बैल और पांच मेंधे और पांच बक्रे और एक एक वर्ष के अम्मिशर्दय के पुत्र अखियाजर की यही भेट थी, और ग्यारवे दिन आशेरियों का प्रधान उक्रान का पुत्र पजियल यह भेट ले आया, अर्थात पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से 130 शेकल चांदी का एक परात और 70 शेकल चांदी का एक कटोरा, यह दोनों अन्न बली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे, फिर धूप से भरा हुआ दस शेकल सुने का एक धूपदान, हुम बली के लिए एक बचडा और एक मेंधा, और एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा, पाप बली के लिए एक बकरा, और मेल बली के ल उकरान के पुत्र पजेल की यही भेट थी और बाहरवे दिन नक्तालियों का प्रधान एनान का पुत्र अहिरह यह भेट ले आया, अर्थात पवित्रस्थान के शेकिल के हिसाब से 130 शेकिल चांदी का एक परात और 70 शेकिल चांदी का एक कटोरा, ये दोनों अन्न बली के लिए तेल से सने हुए और मैदे से भरे हुए थे। फिर धूप से भरा हुआ दस शक्य सोने का एक धूपदान, हुम बली के लिए एक बचड़ा और एक मेंधा और एक वर्ष का एक भेडी का बच्चा, पाप बली के लिए एक बकरा और मेल बली के ल एनान के पुत्र अहिरा की यही भेट थी। वीदी के अभिशेक के समय इसरायल के प्रधानों की ओर से उसके संसकार की भेट यही हुई। अर्थात चांदी के बारह परात चांदी के बारह कटोरे और सोने के बारह धूपदान एक-एक चांदी का परात 130 शेकल का और एक-एक चांदी का कटोरा 70 शेकल का था। और पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से यह सब चांदी के पात्र 2400 शेकल के थे। फिर धूप से भरे हुए सोने के बारह धूपतान जो पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से दस तस शेकल के थे वे सब धूपतान एक सो बीस शेकल सोने के थे। फिर हुम बली के लिए सब मिलाकर बारह बचडे, बारह मेंधे और एक एक वर्ष के बारह भेडी के बच्चे अपने अन्न बली सहित थे। फिर पाप बली के सब बकरे बारह थे और मेल बली के लिए सब मिलाकर चौबीस पैल और साथ मेंधे और साथ बकरे और एक एक वर्ष के साथ भेडी के बच्चे थे। वेदी के अभिशिक होने के बाद उसके संसकार की भेट यही हुई और जब मुसा यहवा से बाते करने को मिलापवाले तंबु में गया तब उसने प्राश्चित के ढखने पर से जो साक्षी पत्र के संदु के उपर था दोनों करवों के मध् के की.